gharelu उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताना चाहते हैं कि अनचाहे बालों को जड़ से ख़त्म कर देने वाला एक बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा। दोस्तों, बाल हमारे शरीर में इंसुलेशन के रूप में काम करते हैं। दुनिया भर में कई लोग इसे कॉस्मेटिक समस्या मानते हैं। शरीर के विभिन्न क्षेत्रों में असामान्य बाल विकास के लिए हार्मोनल असंतुलन, अनियमित मासिक धर्म और कुछ दवाएं जिम्मेदार हैं। शरीर पर अनचाहे बालों को हटाने के लिए कई तकनीकों का इस्तेमाल आजकल दुनिया में किया जा रहा है, जिसमें स्थायी और अस्थायी दोनों ही शामिल हैं। जिसमें मेन रूप से है लेजर और इलेक्ट्रोलाइसिस स्थायी बालों को हटाने की महंगी तकनीक है, लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ज़्यादा हैं। साधारणतः घरेलू उपचार से भी आप बालों को हटा सकते हैं। इन सभी घरेलू उपचारों में बालों को हटाने के लिए चीनी बहुत प्रभाव, प्रभावशाली और सस्ता उपाय है। दोस्तों, इसके इस, इस्तेमाल से आप अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं और अनचाहे बालों को हटाने के लिए चीनी का उपयोग बहुत ही अच्छा होता है। इसके लिए हमें सामग्री चाहिए सिर्फ नींबू और चीनी। जब नींबू का रस और चीनी अवांछित या अनचाहे बालों को हटाने में काफ़ी मदद करती है। इसकी विधि, एक कटोरे में, एक छोटे कटोरे में दो चम्मच चीनी और नींबू का रस लें, एक नींबू का रस ले लें, फिर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उस जगह को साफ करें जहां से आप बालों को हटाना चाहते हैं। अब प्रभावित स्थान पर उस मिश्रण को लगा दें और इसे 15 से 20 मिनट तक लगा हुआ छोड़ दें। फिर अपने हाथों से साफ कर लें उसको, जो आपने वो पेस्ट उसके ऊपर लगाया था। इस प्रक्रिया को एक सप्ताह में दो से तीन बार दोहराएं। इससे जो अनचाहे बाल हैं वो वहाँ खुद ब खुद उगने ही बंद हो जाएंगे और इस तरह से इस उपाय के करने से वो अनचाहे बालों से आप हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, ये एक बहुत अच्छा उपाय है, आप इसको इस्तेमाल करें और अनचाहे बालों से छुटकारा पाएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे कुछ और मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।